तो आप सबी का स्वागत रानी सर्मा किचन में आज में आप सबी के साथ स्वागत करने जारी हूं एक्टम मसालेदार चप्पती आलू-फुल-कोवी की सबजी की रेसिपी जो आप सब को बहुत ही पसंद आएगी तो चले बनाना सुरू करते हैं एक्टम मज़दार रेसिप कि अग्यों कि तो आलू-फुल-कोवी की सब्याइब की रेसिपी बन्कर तयार है यह तम मसालेदार चपती फुल-कोवी आलू-की शब्जी तप इसे बचे टीसे दो एकड़ी साधी पारटी अप्यू för वी की सब्ची तो जरू ट्राइ करिएगा और इस तरह से बना के देखेगा आपको बहुत ही पसंद आएगी तो एकदम साधी पाटियों वाली जैसे सब्जी तो इसके लिए हमने कड़ाई चड़ा दिये गरम होने के लिए चार से पांच चमच के लगवग हम सरसो का तेल डाल देंगे तब हम इसे फुलकोवी को अच्छी तरह से लाल होने तक फ्राइ कर लेंगे तो देखिए अब फुलकोवी अच्छी तरह से लाल हो चुकी है तो हम इसे इसी तरह फ्राइ कर लेंगे तब हम एक प्लेट में फुलकोवी को निकाल लेंगे तो देखिए एकदम गोल्डन ब्राउंड हो चुकी है तो अब हम उसी तेल में आलू को भी फ्राइ कर लेंगे लाल होने तक तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और जट पत बनकर तयार हो जाती है तो देखें आलू भी फ्राई हो चुकी है तब हम आलू को भी निकाल लेंगे एक प्लेट में तो गोल्डन ब्रॉन हो चुकी आलू तब हम एक प्लेट में आलू को भी निकाल लिये हैं तब हम इसी में थोड़ा दो से तीन चमच और तेल डाल देंगे तेल गरम हो चुकी अब हम इसे पच फोटन डाल देंगे तो ये चटकने लगी है तो अब हम इसमें दो कटी भी हरी मिर्च डाल देंगे आप अकर तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं तो मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो दो ही मिर्च डाली हूँ और दो प्याज हम छोटे पतले टुक्रों में काट लिए तो इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे तो दिखें प्याज भी अच्छी तरह से लाल हो चुकी है प्याज अब फ्राई हो चुकी है तो हम इसमें हाप टीस्पून हल्दी हाप टीस्पून लाल मिच पाउडर हाप टीस्पून जीरा पाउडर डालेंगे अब हम इसमें एक चमच के लगभग स्वादानुसर नमक डालेंगे आप अपने स्वादानुसर डाले तब हम इसे अच्छी तरह से मसाला को फ्राई कर लेंगे तो मैं नौन श्टीक बहुत ही कम यूज करती हूँ मैं जायतर लोह कडाई में ही बनाती हूँ खाना तब हम इसमें अद्रक लसुन का पेश्ट डाल देंगे दो चमच के लगभग तो हम इससे भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे तो इसमें दो टमाटर छोटे टुक्ड़ों में काट कर अब हम डाल लेंगे अब इससे भी हम अच्छी तरह से अब हम इससे थोरा ढंक देंगे मसाला और टमाटर पकने के लिए तो देखिए मसाला अच्छी तरह से पक चुकी है, सेट से तेल भी छोड़ने लगी है एथे क्ली माटर इसार अच्छी तरह पक चुकी है तब हम उसे फ्राइ क्यावा फुलकोवी अलु को डाल देंगे तब हम इस अच्छी तरह से मसाला लेंगे इसे पांच मिनट तक इसे मसाला फ्राइए करेंगे आलू फुलकोवी को तब हम इसमें ढगा देंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से आलू और फुलकोवी में मिल जाए तो देखें कि ती तरह से फ्राइए हो चुकी है तब हम इसमें एक कप के लगवग पानी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला कर ढग देंगे ताकि आलू और फुलकोवी अच्छी तरह से पक जाए तब हम धक्कन हटा कर देखेंगे तो देखें आलू और फुलकोवी अच्छी तरह से पक चुकी है तब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे तो यह सब्जी एकदम जटपट बनकर तयार हो जाती है आप सुबह एकदम आराम से बना कर बच्चे को टीपी ने भी दे सकते हैं तब हम इसमें एक चमच आधा चमच के लगबद गरम मसाला डाल देंगे थोड़ी सी कस्तुरी मेती डाल देंगे इस से स्वाद और भी तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा जरूर बताइएगा मेरी आलू और फुलकोवी की रेसेपी आप सबको कैसे लगी एकदम साधी पाटी वाली जैसे फुलकोवी एकदम मसालेदार बनकर तयार है तो फिर मिलती है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसेपी के दी है राउलकेला में तो मैं अब राउलकेला आ गई हूं तो यहां देखिए बाड़ी सोड़ी है मौसम बहुत सुहाना है तो बस चल रहे हूं पकोड़ी बनाने के लिए तो आप भी जरूर बनाए आपक्षा हो रही है कि नहीं जरूर बताइए कमेंड बोक्स में